यह देश के CGI का ही कमाल है कि अब हाइकोट भी ऐसे फैंसले लेने लगे हैं जो लोगप्रिय हो रहे हैं चर्चित हो रहे हैं जी हां हम बात कर रहे हैं अभी एक दिन पहले जो वीडियो जारी हुआ दस जो डीम थे जो जिला कलेक्टर थे जो हाइकोट पहुंचे थे गौहर कर के मैं बता दूं कि जो 10 जिला क्लेक्टर के विरुद्ध कर थे जारी हुआ है तमील नाडु में जो रेथ खरनन का मामला है जिसमें की के लागातर चल रही सुन मिला अफरा तफरी हुई क्योंकि कि एक संवेधानिक संस्था ने दूसरी संवेधानिक संस्था को समझ जारी किया दौनों के अपने अपनी अपनी संवेधानिक शक्तिया हैं दौनों ही सरकारी महक में सरकारी विभाग हैं तो ऐसे में बड़ा सवाल कि जब एक विभाग ने दूसरे विभाग को समझ जारी कि कोई किसी का क्लिर्फिकेशन देनी के लिए नहीं आया हूं कि कौन करफ्ट है कौन नहीं है वो रखता है कि वह शामिल रहे हूं लेकिन जब समन जारी हुआ उस समन को लेकर कि जब डी-एम है वह हाई कोट पहुंचे तो हाई कोट ने इस पूरे मामले को सुना हाई कोट की द जी हाँ डी-एम जिस मामले को लेकर के हाई कोट पहुंचे थे समन के खिलाफ उनको समन जारी हुए उन्होंने हाई कोट मेरे जो दाकिल की उनकी अपील थी कि इन पर रोक लगा दी जाए हमें बेवज़े परिशान किया रहा है हमें अपना काम करने दिया जाए क्योंकि ए जाए कोट ने अभी रोक लगा दी है अंतरिम तरीके से रोक लगा दी है अभी इस पर रोक लगाते हुए इडी से यह भी कहा कि आप अपनी जांच को चाहें तो आगे बढ़ा सकते हैं लेकिन जो डास डियम को शामिल आपने जांच में किया है इनकी जांच अभी रहेगी तो कहीं ना कहीं आधेश दिखाता है कि देश में जब देश की सर्वोच संस्था है सुप्रिम कोट उसके जो न्याहिधीश नहीं डरता है जो केवल न्याहिधीश की बात करता है जब ऐसा मुख्य नियाए देश में होगा तो निश्चित तोर पर निचली अधालत पर असर आएगा निचली अधालत अभी काम करना शुरू करेंगे और उसी काम का नतीजा है कि जो दस डीम थे जो नोंने सम्मन के लिए गई थे रोक लगाने के लिए गई थे उस सम्मन पर रोक लगा दी है तो कहीना कहीं से जो एडी के जो जो भी काम करने का तरीका है उस पर कहीना कहीं सर पड़ेगा और ऐसा लगता है कि मुदी सरकार का जो हतियार है जो ब्रहमास्त्र है एडी वो फिलहाल सुप्रिम कोट के आगे चल नहीं पा रहा है ऐसा प्रतित होता है इस इस मामले में अगली जो सुनवाई किती है वो 31 दिसम्बर तक उन पर रोक लगा दी गई है, 30 दिसम्बर को इस मामले की दवारे से सुनवाई होगी, मामला फिलाल मोधी सरकार और ED के खिलाफ इस हाई कोट ने ते किया है, और मामले से फिलाल जो 10 जला कलेक्टर और कहेंगे क तमिल नाडो की सरकार को फिलाल राहत दी गई है, मामला बेहद अच्छा है, और समवधानिक द्रस्टी से देखें तो हाई कोट का फैंसला है, तो हम हाई कोट सुप्रिम कोट या प्रतिक कोट का हम सम्मान करते हैं, क्योंकि लीगल प्रैक्टिसनर है, तो मामला बेहद लोगों तक शियर जरूर करें, साथ ही आप लोग हमारा जो चैनल है चौधरी लीगल एससियेट और हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल ऑफिशल प्रतिक चौधरी दोनों को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करें, शियर करें, इसके ताथ आप लोग हमें फेस्ब करेंट or की और हमेंट